एक दिन लगता है उनको आदमी देख के समझ में नहीं कि ये फिल्मी है या नॉन फिल्मी है, ये नया है कि पुराना है।
ओके। हम्म।
<clears throat> ये मैंने अमिताभ बच्चन जी के साथ देखा, संजय दत्त जी के साथ देखा, अक्षय कुमार जी के साथ देखा कि एक ही दिन लगा उनको सुबह से शाम तक ये चेक करने में कि भाई ये, और उस तरह से फिर उनकी हमारी ट्यूनिंग बातचीत होनी शुरू हो गई।
हम्म। हम्म। तो क्या तरीका होता है उनका पकड़ने का? किसी भी पर्टिकुलर स्टार कास्ट को साइन करते टाइम कैरेक्टर ध्यान में होता है, बिजनेस ध्यान में होता है या ओवरऑल?
बड़े बड़े ओ टी टीज़ ने भी ये बोल दिया है कि आप पहले थिएटर में जलवा दिखाइए, आप कितने बड़े एक्टर हैं, फिर हम वो प्राइस तय करेंगे कि जो आप मांग रहे हैं वो देनी चाहिए कि नहीं।
उसके बाद आइए प्राइस देंगे या नहीं। अब जिस तरह से दौर आगे बढ़ रहा है, डिजिटल हो रहा है, तो ओटीटी आ गए हैं, बहुत सारे नए एवेन्यूज खुल गए हैं, इसमें एज अ मेकर आप कितनी अपॉर्चुनिटी देखते हो?
फिल्म बनाते बनाते सीखिए फिल्म बनाना प्रैक्टिकल फिल्म मेकिंग कोर्स से। Join Films Academy, the practical film school. WhatsApp करें अपना नाम और टाइप करें डायरेक्टर और सेंड करें 8433966622 पर।
Hello friends, welcome to Filmy Funday join films dot com. मैं हूं आपका अपना Virendra Rathore और आप देख रहे हैं बॉलीवुड का Google join films YouTube channel. कोई भी जब फिल्म बनती है, कहानी बनती है, पिक्चराइज होती है, तो उसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट काम करते हैं। आपको जो पूरा एंटरटेनमेंट नजर आता है, उस एंटरटेनमेंट के पीछे बहुत सारे टेक्नीशियंस होते हैं, क्रिएटिव्स होते हैं, आर्टिस्ट होते हैं, और उन सब का जब मेल जोल एक साथ जुड़ जाता है तब आपको एक फिल्म देखने को मिलती है। और उसके पीछे जो सबसे बड़ा हाथ होता है वो होता है उसके प्रोड्यूसर का, उसके निर्माता का। इसलिए मैं कहता हूं कि इनको अगर आपने समझ लिया तो पूरी फिल्म मेकिंग को आप समझ सकते हैं। जैसे आपने हमेशा सुना होगा कि director is the captain of the ship, लेकिन असल में एक बात और भी आगे जोड़ूंगा कि producer is the owner of the ship. वो जानता है कि कौन से डायरेक्टर को कौन सा शिप सौंपना है, वहां पे कैसे लोग आएंगे, कैसे रहेंगे, कैसा एग्जीक्यूशन होगा, कैसे इंतजाम होगा और कैसे मंजिल तक वो शिप पहुंचेगा। ये पूरी जिम्मेदारी, जवाबदारी एक प्रोड्यूसर की होती है। और मेरे साथ प्रोड्यूसर हैं Nillay Pande ji. Welcome to join sir.
Thank you.
ये जो प्रोड्यूसर है ये अपने आप में एक बहुत बड़ा पंगा होता है, है ना?
बहुत बड़ा <laughs> जी,
बहुत बड़ा पंगा होता है, बहुत सारे लोगों से जूझना पड़ता है, समझना पड़ता है और फिर वो एक प्रोजेक्ट को कंप्लीट करके ऑडियंस तक पहुंचाना होता है। ये कितना चैलेंजिंग है, कितना एक्साइटिंग है?
बहुत चैलेंजिंग है। और यही एक डिपार्टमेंट ऐसा होता है, ये एक विभाग ऐसा होता है कि जहाँ पे आपको बाकी सारे डिपार्टमेंट को संभालना पड़ता है।
हम्म,
उसके बाद डायरेक्टर और डायरेक्शन डिपार्टमेंट जो होता है वो सब डिपार्टमेंट को संभालता है, पर उसके पहले प्रोड्यूसर जो कि डायरेक्टर, डायरेक्शन और बाकी सब डिपार्टमेंट को संभालते हैं, तो सबके साथ डील करनी पड़ती है, सबके साथ जूझना पड़ता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
और हर तरह के लोग होते हैं, ऊपर से लेके नीचे तक, पढ़े लिखे समझदार से लेके थोड़े कम पढ़े लिखे तक, लाइट मैन, स्पॉट बॉयज तक।
हम्म, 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 हम्म,
तो एक अच्छे प्रोजेक्ट में तकरीबन सौ से लेकर डेढ़ सौ लोगों तक से जूझना पड़ता है।
हम्म।
तो है मशक्क़त, मेहनत।
मशक्क़त में है। तो कोई आर्टिस्ट नॉर्मली ये कहता है, एक्टर ये कहता है कि यार वो सब्जेक्ट या वो कैरेक्टर में ऐसा दम था कि यार मज़ा आ गया तो करना था मुझे। कोई डायरेक्टर सोचता है यार इससे मैं बहुत कन्विंस्ड हूँ ये प्रोजेक्ट से, इसलिए मुझे करना है। आपको क्या चीज़ किक देती है कि यार ये वाला प्रोजेक्ट मुझे करना है एज ए प्रोड्यूसर?
देखिए, सबसे अव्वल तो कहानी है। कहानी अच्छी हो तो उसके बाद उसमें डायरेक्टर और एक्टर की बात आती है। फिल्म ऐसी बने कि देखने के बाद लोग ये बोले कि यार ये किसने बनाई, कि ये किसके दिमाग का कीड़ा था कि ये बनाया।
अच्छा। हम्म, हम्म।
नॉर्मल फिल्में और जनरल फिल्में, कमर्शियल फिल्में तो सब बनाते हैं। चैलेंजिंग पार्ट वो है कि आप क्या कहानी आप सेलेक्ट करते हैं। जितना ये डायरेक्टर और एक्टर के लिए इम्पोर्टेंट है उतना ही प्रोड्यूसर के लिए भी, क्योंकि डायरेक्टर और एक्टर तो दिख जाएंगे या और भी फिल्मों में दिख जाएंगे, प्रोड्यूसर का तो नाम पहले दिखता है, शक्ल तो दिखती ही नहीं है।
हम्म, हम्म। दिखते नहीं है, हाँ। लेकिन प्रोडक्शन अपने आप में एक ऐसा काम है जिसमें फाइनेंस इन्वॉल्व है, इकोनॉमिक्स इन्वॉल्व है, आर्टिस्टिक का क्रिएटिव फॉर्म इन्वॉल्व है और उसके साथ साथ एक साइकोलॉजिकल पूरा पैटर्न भी लोगों को समझना होता है। तो इतना मल्टीटास्किंग करते हुए आ, कभी कोई उलझन नहीं लगती कि यार एक ही चीज़ पकड़ते तो ज़्यादा बेटर था?
जी। उलझन नहीं, ये यही पैशन है और ये शौक़ भी था पहले, फिर पैशन बना, फिर धीरे धीरे जिम्मेदारी बनी, तो मज़ा आता है इसको करने में।
हम्म।
शुरुआत में धीरे धीरे सीखने को मिला, तब थोड़ा ज़्यादा था, बट अब कर कर के अभ्यास इतना हो गया कि अब वो करने में मज़ा आता है।
हम्म।
तो अब वो नहीं होता तो लगता है कि यार कुछ कम है।
हाँ, कुछ चाहिए।
तो अभी वो एक दो तीन लोगों से डील करके वो समझ में ही नहीं आता कि यार दाढ़ भी गीली नहीं हुई।
<laughs> हाँ।
तो वो मज़ेदार काम है।
तो अब जो मज़ेदार लग रहा है, जो एकदम नॉर्मल कंफर्टेबल लग रहा है, इतना कॉन्फिडेंस आ गया है, लेकिन इसके पीछे की तैयारी भी रही होगी, तो यहाँ तक पहुँचने की जो आपकी जर्नी रही, जो तैयारी रही, वो कैसे और क्या रही?
यही तेरह चौदह साल का अनुभव, पहले करके सीखा, फिर कुछ और लोगों के लिए किया, फिर बाद में अपने लिए किया।
हम्म।
तो शुरू किया मैंने टेक्निकली असिस्टेंट डायरेक्टर से शुरू किया था, तो वहाँ से कुछ चीज़ें धीरे धीरे समझ में आई।
ओके। हम्म।
और टीवी सीरियल से शुरू किया था जहाँ पे कम समय में ज़्यादा आउटपुट देना पड़ता है, तो एक तरह से वो ट्रेनिंग अच्छी हुई।
हम्म।
फिर उसके बाद फिल्मों में एंट्री हुई, फिल्मों में एज अ लाइन प्रोड्यूसर काम किया, तो लोगों के अंडर में पहले काम करना पड़ा, जहाँ पे अथॉरिटी कोई और होता था, हम उनके आदेश पे काम करते थे। फिर धीरे धीरे बढ़ के एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर और फिर बाद में एज ए प्रोड्यूसर। तो वो स्टेप बाय स्टेप एक जर्नी थी जो धीरे धीरे एक एक काम करके बढ़ती गई, इम्प्रूव होती गई, और बाद में समझ में आया कि हाँ अब परिपक्वता से ये काम कर सकते हैं।
तो इस जर्नी में, सक्सेस की जर्नी में कौन-कौन से वो मील के पत्थर थे, कौन-कौन से वो प्रोजेक्ट्स थे जो आपने किए?
आ, मील के पत्थर एक मेरी फिल्म जो पहले थी आ, उसका नाम था फोर टू का वन, जो पहली एक ढंग की फिल्म जिसको बोलेंगे आप वो थी, जिसमें जिमी शेरगिल, राजपाल यादव, मुरली शर्मा थे और जो हमारे मित्र, हमारे बड़े भाई अनवर खान साहब ने डायरेक्ट की थी।
ओके। हम्म।
तो वो पहली फिल्म थी जो independently एग्जीक्यूट करने को मिली थी।
ओके।
तो उससे बहुत उससे सीखने को मिला। उसमें ख़त्म करते करते बहुत मज़ा आया कि अब एक फ़िल्म इस लेवल पे ख़त्म कर ली।
ओके।
उसके बाद दूसरी फिल्म थी डिपार्टमेंट, जो राम गोपाल वर्मा जी ने डायरेक्ट की थी, जिसमें अमिताभ बच्चन, संजय दत्त, राणा दग्गुबाती।
बड़ी स्टार कास्ट थी पूरी।
तो वो तब तक के करियर की सबसे बड़ी फिल्म थी। तो उसका एक अलग आनंद, अलग मज़ा, अलग टेंशन, अलग स्ट्रेस थी।
हम्म।
तो वो करके भी काफ़ी कुछ सीखा, मज़ा आया, बड़े यूनिट को, बड़े लोगों को हैंडल करने को मिला। उसके बाद एक फिल्म थी लक्ष्मी बॉम्ब, अक्षय कुमार की, हर आडवाणी की।
हम्म।
उसके बाद एक फिल्म मैंने खुद जो प्रोड्यूस की थी वो ये तो टू मच हो गया, जिमी शेरगिल, अरबाज़ खान, पूजा चोपड़ा, मुरली शर्मा, जो अगेन अनवर खान साहब ने डायरेक्ट की थी।
हम्म।
तो वो इंडिपेंडेंट प्रोड्यूस की थी, तो उससे और ज़्यादा समझ में आया, बाद में और मज़ा आया कंप्लीट होने के बाद।
ओके।
अभी रिसेंटली एक फिल्म मैंने कंप्लीट करी है हड्डी करके, जिसमें नवाजुद्दीन सिद्दीकी, अनुराग कश्यप ये लोग।
हम्म।
तो ये कुछ बड़े, कुछ बीच में एड्स भी किए। एक ऐड किया था जिसमें माधुरी दीक्षित जी थी, एक ऐड था जिसमें हेमा मालिनी जी थी।
हम्म।
तो ये मेजरली मील के पत्थर थे जो कर कर के और जिनसे सीख सीख के आज यहाँ तक पहुँचे।
मतलब जिनके साथ आप सेल्फी लेते हैं या फोटोग्राफ खिंचवाने को ही अपना बहुत बड़ा अचीवमेंट समझते हैं, उनको आपने टैकल किया है, है ना?
जी जी, ऊपर वाले के आशीर्वाद से वो करने को मिला।
उनको टैकल किया है।
जी जी
तो एक होता है ना कि जब ये एक्सपीरियंस लोग, इतने सीनियर लोग, इतने स्टारडम वाले लोग होते हैं, तो नॉर्मली थोड़ी सी नर्वसनेस, थोड़ा सा तो डर आता होगा शुरुआत में, उसको कैसे किया आपने?
जी जी, सोचने तक थी वो नर्वसनेस, बट जब प्रैक्टिकली एग्जीक्यूट करने के लिए मैदान में उतरे तो फिर अपने करेक्टर में आ गए, तो वो नर्वसनेस धीरे धीरे ख़त्म हो गई।
हाँ। हम्म। अच्छा।
और सबसे कमाल की बात यह है कि इन सब actors के साथ काम करने में ये लगा कि क्यों ये इतने उस लेवल पे है, उस ओहदे पे हैं, उस मुकाम पे हैं। एक दिन लगता है उनको आदमी देख के समझ में नहीं कि ये फिल्मी है या नॉन फिल्मी है, ये नया है कि पुराना है।
ओके। हम्म।
<clears throat> ये मैंने अमिताभ बच्चन जी के साथ देखा, संजय दत्त जी के साथ देखा, अक्षय कुमार जी के साथ देखा कि एक ही दिन लगा उनको सुबह से शाम तक ये चेक करने में कि भाई ये, और उस तरह से फिर उनकी हमारी ट्यूनिंग बातचीत होनी शुरू हो
हम्म। तो क्या तरीका होता है उनका पकड़ने का?
गई। ये तो वही जानते हैं, बट उनको ये समझ में आया था कि हाँ, तो उनका बात करने का जो लहजा होता है और तरीका होता है, क्योंकि मेरे साथ अंडर और भी लोग थे, कुछ इंटर्न भी थे, तो वो फ़र्क समझ में आ गया।
हाँ। हम्म। हम्म।
कि उनका आ, हमारे साथ इंटरेक्शन करने का जो तरीका था वो और उन लोगों के साथ जो करने का तरीका था, तो वो मतलब वो शायद अनुभव है कि उनको देख के समझ में आता है किसने कितना काम किया है, कौन नया है कौन पुराना है।
हम्म। राइट। तो अब जिस तरह से दौर आगे बढ़ रहा है, डिजिटल हो रहा है, तो ओटीटी आ गए हैं, बहुत सारे नए एवेन्यूज़ खुल गए हैं, इसमें एज अ मेकर आप कितनी अपॉर्चुनिटी देखते हो?
बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं और ड्यूरिंग लॉकडाउन तो बहुत ज़्यादा थी। अब धीरे धीरे ऐसा लग रहा है कि ये शायद कुछ टाइम में ये भी एक सेचुरेशन के लेवल तक, जो हर चीज़ के साथ होता है, अ, क्योंकि ऐसा सुनने में आया है कि बड़े बड़े ओ टी टीज़ ने भी अब ये कर दिया, जो अभी बॉक्स ऑफिस पे फिल्मों का अनुभव रहा है पिछले एक साल में, कि बड़े बड़े ओ टी टीज़ ने भी ये बोल दिया है कि आप पहले थिएटर में जलवा दिखाइए, आप कितने बड़े एक्टर हैं, फिर हम वो प्राइस तय करेंगे कि जो आप मांग रहे हैं वो देनी चाहिए कि नहीं।
हर जगह होता है, उसके बाद आइए, हम्म, प्राइस देंगे आप। हाँ हाँ हाँ।
तो
तो ये भी चीज़ें बदलती रहती हैं।
<clears throat> बदलती रहे।
और उसको जब आप एक फिल्म बनाते हो, एक कहानी पे आपने बोला कि सबसे पहले तो कहानी होती है, तो किसी भी पर्टिकुलर स्टार कास्ट को साइन करते टाइम कैरेक्टर ध्यान में होता है, बिजनेस ध्यान में होता है, या ओवरऑल एक कैलकुलेशन होता है?
ओवरऑल सब चीज़ें मिली जुली हैं, सबका सहयोग होता है कि एक्टर की मार्केट वैल्यू क्या है, वो कैरेक्टर में कितना फिट है और उनको लेके कितने बजट में ऑब्वियसली वो कितना पैसा मांग रहे हैं, कितने में आ जाएंगे और कितने में फिल्म बन जाएगी।
हम्म हम्म ओके।
तो ये सब चीज़ों का कॉम्बिनेशन होता है।
हम्म हम्म, हम्म। और जैसा आपने बताया कि तेरह चौदह साल लगे आपको तैयारी करने में, सीखने में।
जी।
आजकल एक चलन हो गया कि बहुत जल्दी लोगों को इंडिपेंडेंट filmmaker बनना है, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनना है, और उसी वजह से बहुत सारे प्रोजेक्ट स्टेल हो जाते हैं, रुक जाते हैं। एज ए नए मेकर से आप क्या कहना चाहोगे?
तैयारी होनी बहुत इंपॉर्टेंट है, जिनको बहुत जल्दी करना है, जो ये थोड़ा फिल्में जो नहीं चल रही हैं, जो रुक जाती हैं बीच में, या जिनको जो लोगों को अनुभव नहीं होता वो एग्जीक्यूट नहीं कर पाते सेट पे।
हम्म हम्म
एक फिल्म पेपर पे बनाना और सेट पे बनाने में बहुत फ़र्क होता है।
हम्म
आपने कहानी एक लिख तो अच्छी ली, उसको अगर आप प्रॉपर एग्जीक्यूट नहीं कर पाए ऑन सेट तो फिर फिल्म अच्छी नहीं बनती, कई बार बीच में रुक जाती है, कई बार एक्टर कन्विंस नहीं होते हैं डायरेक्टर से।
हम्म हम्म
तो अनुभव लेना और सीखना तो बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म
तो मैं यही सलाह दूंगा कि आप जल्दबाजी ना करें, क्योंकि अगर आप उस होड़ में जाएंगे कि मुझे पचास फिल्में बनानी है, आज आप जितने भी बड़े filmmaker हैं आप देखें इतिहास के और आज के भी, राजकुमार हिरानी को कर लें आप, कितनी फिल्में बनाई उन्होंने और कब शुरू किया था और आगे कितनी और बनाएंगे।
हम्म हम्म
जब पुराने आप बड़े filmmaker को देखेंगे, पंद्रह बीस पच्चीस फिल्में मैक्सिमम।
इससे बने,
अब आदमी एक बार में चार फिल्में बनाने की सोचेगा तो फिर <laughs> तो यही हश्र होगा।
हाँ, तो फिल्म नहीं कुछ और ही बनेगी फिर वो खिचड़ी बन जाएगी।
<clears throat> जी, खिचड़ी बन जाएगी। <laughs>
Thank you Nillay, thank you very much.
Thank you.
तो मेरे साथ थे Nillay Pande, एक प्रोड्यूसर जो कि पहले एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर के तौर पे, लाइन प्रोड्यूसर के तौर पे काम कर चुके हैं। बहुत अच्छी बात निकल कर आई पूरे वीडियो में कि पहले उन्होंने अपने आप को बनाया, तेरह चौदह साल तक खुद पे काम किया, खुद को बनाया। मतलब पहले फिल्मों ने उनको बनाया और अब वो फिल्में बना रहे हैं। तो अगर आप भी वाकई सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो पहले खुद पे ध्यान दीजिए, खुद की तैयारी पे ध्यान दीजिए और फिर कुछ तैयार करेंगे तो लोग उससे एंटरटेन होंगे, आपको भी फायदा होगा, आपके अंदर भी कॉन्फिडेंस आएगा। अगले वीडियो में फिर से मिलूंगा, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best.
Film बनाते बनाते सीखिए फिल्म बनाना प्रैक्टिकल फिल्म मेकिंग कोर्स से। Join Films Academy, the practical film school. WhatsApp करें अपना नाम और टाइप करें डायरेक्टर और सेंड करें 8433966622 पर।